Hello welcome T S P online academy guys. आज हम इंग्लिश की क्लास में प्रेजेंट इंडेफिनेट यानी वो सेंटेंसेस का यूज़ करेंगे जो आपकी इंग्लिश स्पीकिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है सेंटेंस। जी हाँ, सबसे ज़्यादा अगर आप किसी सेंटेंस को यूज़ करते हैं तो वो प्रेजेंट इंडेफिनेट होता है जो आप बोलते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनेट सेंटेंस की पहचान यानी आइडेंटिटी ता है ती है, यानी सेंटेंस के लास्ट में जब हम बात करते हैं और हमारी बात में ता है पीछे रह जाता है। जैसे मैंने बोला वो तुम्हें बुलाता है, आ गया ना ता है। इस तरीके से अगर सेंटेंस के लास्ट में बसता है तो उसे हम प्रेजेंट इंडेफिनेट सेंटेंस बोलते हैं। आप ये ध्यान रखें अपने माइंड में। और सेंटेंस करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए। हम बात करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनेट के रूल की। जैसे पहला रूल, सब्जेक्ट वर्ब की first form S E I S object. Subject मैंने बताया है सिंपल सेंटेंस में जिसके हम बात करते हैं। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ यूज की जाएगी और एस ई I S singular के साथ। जी हाँ, अगर आप सेंटेंस बना रहे हैं और वो सिंगुलर है, जैसे मैंने बोला राम खाना खाता है, राम सिंगुलर है, राम ईट्स फूड। मैं ईट नहीं बोलूंगा, मैं ईट नहीं लिखूंगा, ईट्स, ईट्स फूड, क्योंकि मैंने बताया कि हम S E I S singular के साथ लगाएंगे। जैसे मैंने बोला राम जाता है, राम गो होना चाहिए पर गो नहीं, राम गोज बोलेंगे हम उसे। क्या बोलेंगे? राम गोज। यहां पे ई एस लग जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, अगर सेंटेंस आपका सिंगुलर है तो आप एस या ई एस के साथ क्या लगाओगे, सिंगुलर के साथ आप एस या ई एस लगाओगे, ये आपको ध्यान रखना है। और जैसे कि मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा है, वो तुम्हें बुलाता है, वो एक व्यक्ति है, सिंगुलर है, ही कॉल्स यू, समझ आया, मैंने एस लगाया यानी कॉल्स, ही कॉल्स यू। अगर मैं इसे प्लूरल में बनाता, एक से ज्यादा लोग बुलाते, वे तुम्हें बुलाते हैं, तो वे को दे बोलते हैं, दे कॉल यू, मैंने एस नहीं लगाया। तो आप ध्यान रखें, ये सेंटेंस बहुत ज्यादा आपकी लाइफ में यूज होता है। This sentence use more in your life, बोल दिया ना मैंने एक sentence, this sentence use more in your life, be focus on it. तो आपको इन सेंटेंसेस की ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। आइए हम इसका इंडेफिनेट वाला देखते हैं, इंडेफिनेट का नेगेटिव और इंटरोगेटिव, जिसमें हम नॉट और क्वेश्चन का यूज करेंगे। ओके, देखते हैं, आइए देखते हैं नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंस जिसमें हम नॉट का यूज करते हैं, मैं काफी बार बता चुका हूं। जैसे मैंने बोला तुम नहीं आते हो, कोई व्यक्ति हम उससे कह रहे हैं तुम नहीं आते हो, तो नहीं आ गया। अब ऐसे सेंटेंसेस में जो इंडेफिनाइट है, क्योंकि यहाँ ता है आ रहा है, तो हम do not और डज not का यूज करेंगे। Do not plural के साथ यूज होगा और डज not singular के साथ। आप ध्यान रखें, आप नोट कर लें, do not plural के साथ यूज होगा और डज not singular के साथ यूज होगा। और हम इन सेंटेंसेस में एस या एस नहीं लगाएंगे वर्ब के साथ, because S या एस यहाँ पे ऑलरेडी जुड़ा हुआ है सिंगुलर के साथ। तो आप एस या एस का नेगेटिव रूल में यूज नहीं करते हैं, आप इसे कीप इन माइंड करें। तुम नहीं जाते हो, very easy, you don't go, you don't know, you don't come, you don't smile, बोलते रहते हैं ना सेंटेंस हम, हाँ, जिसमें भी हम डोंट लगा देते हैं तो वो हमारा इंडेफिनेट से बन जाता है। और इसी का एक सिंपल भी, जैसे हम बोलते हैं मत जाओ, तो हम कहते हैं don't go, मत खाओ don't eat, कितना ईजी है। Don't sleep, don't watch, don't wash your hand, ये बहुत ज़्यादा इजी है, तो आप ध्यान रखें डोंट को आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसका इंटेरोगेटिव जो बहुत ज़्यादा मस्ट होता है सेंटेंस इंटेरोगेटिव, जिसमें हम क्वेश्चन कर देते हैं, मैं बता चुका हूं आपको, क्वेश्चन कर देते हैं तो यानी वो सेंटेंस को हमें ज़्यादा देखना होगा। तो इसमें आ गया डब्ल्यू एच फैमिली, हर बार हम यूज़ करते हैं। डू या डज इसमें आ गया, इसमें is M R नहीं आता, क्यों? क्योंकि हम is M R का यूज़ वहां करते हैं जहां पे वर्ब का यूज़ नहीं होता, और वर्ब के साथ जब is M R लगता है तो उसके साथ I N G आती है, वो हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस यानी ऐसी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे वो सेंटेंस। तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ हम is M R का यूज नहीं, डज, do या डस का यूज करेंगे। Do plural के साथ फिर बोलता हूं और डस सिंगुलर के साथ। देखते हैं, मैंने एक सेंटेंस निकाला, तुम कहाँ जाते हो, क्वेश्चन हो रहा है बेसिकली, और यहाँ पे है कहाँ, और कहाँ को हम जानते हैं where. Where do you go, where यानी डब्ल्यू एच फैमिली, do या डस से यहाँ पे डू लगेगा क्योंकि you plural होता है, हम उसके साथ हमेशा प्लूरल फॉर्म लगाते हैं, तो मैंने यहाँ डू लगाया। Where do you go, very easy. मैं बोलना चाहता हूं तुम क्या खाते हो, तुम क्या खाते हो, तो what do you eat हो गया। मैंने इसमें एस I S नहीं लगाया क्योंकि हमें प्लूरल के साथ एस I S नहीं लगाना है और सिंगुलर के साथ भी नहीं लगाना क्योंकि सिंगुलर के साथ ये जुड़ा हुआ है, आप ये ध्यान रखें। डू का यूज मैं आपको एक और बता रहा हूं आज, जरा देखिए, देखिए गाइस, do या डस पीछे रूल आप भूल जाइए, उनसे ये बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट है। मैंने कहा था मैं आपको कुछ नया जरूर बताऊंगा हर क्लास में। तो आज डू या डस का यूज हम किसी भी वर्ड को फोर्स, जबरदस्ती करने के लिए, यानी किसी पर गुस्सा निकालने के लिए भी कर लेते हैं। जी हाँ, सही सुना। जैसे हम कहते हैं ना, अरे खाता तो हूं, बोलते ना, खाता तो हूँ, जोर दे रहे हैं वर्ड पे। जैसे मैं जाता तो हूँ, यानी किसी से हम पूछ रहे हैं और वो गुस्से में आ गया, मैं कह रहा हूँ जाना, अब वो क्या कह रहा है, मैं जाता तो हूँ। तो इस गुस्से को, ये जो तो जो आ गया यहाँ, इस वर्ड की सेंस देने के लिए हम आई डू गो, यानी हम डू का या डस का यूज करते हैं। और डू आपको पता है प्लूरल, डस सिंगुलर। अगर मैं बोलता वह जाती तो है, लड़की है कोई, वह जाती तो है, तो मैं she does go, अगर लड़का है तो ही डज गो। समझ गए? डू या डस का यूज आप कैसे करोगे? फोर्स करने के लिए, जबरदस्ती कोई आपसे कह रहा है आप गुस्से में आ गए हो, इरिटेट हो गए हो, तो उस जगह भी हम इस सेंटेंस को बता सकते हैं। बिल्कुल सही सेंटेंस है। पास्ट में अगर आप बात करोगे तो डू डस का डिड बन जाएगा और वहां पे हो जाएगा आई डिड गो. इसका मतलब है मैं जाता तो था। समझ गए आप? मैं जाता तो था, उसकी जगह हम क्या लगा देते हैं, आई डिड गो. तो ये बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट है, आप इसे रखें, आपको मजा आएगा। कीप लर्निंग और ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें सेंटेंसेस की। जो भी प्रॉब्लम आती है कमेंट में आप बताएं, और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमारा हौसला बढ़ता है। लाइक करें and very very thank you. Wait for next video. Best of luck.